हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? जैसे कि आपको पता है, लास्ट नाइट JKSSB account assistant ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे आपका ये जो पोस्ट है एडवर्टाइज कर दी है, मतलब जिसका ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगी फ्रॉम ट्वेंटी जुलाई। तो इसकी प्रिपरेशंस को आप गेयर अप कर लें। हम भी कोशिश करेंगे कि आपको अच्छा सा अच्छा कंटेंट प्रोवाइड किया जाए और टाइम टू टाइम प्रोवाइड किया जाए। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो, कंप्यूटर एप्लीकेशन मैंने बड़ी देर से वीडियो आपको प्रोवाइड नहीं की, तो अब पहले हम इसके जो कंप्यूटर एप्लीकेशन है इसका सिलेबस ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। आप इधर देख सकते हो है ये वीडियो नंबर 18 जो है terms and abbreviations used in IT, ठीक है। तो आप सभी को जैसे पता है जो IT से रिलेटेड Abbreviations है वो अबव 600 मैं कह सकता हूँ है, जिसकी पीडीएफ जिनमें आपको 600 से ज़्यादा Abbreviations प्रोवाइडेड होंगी उसकी पीडीएफ मैं आपको हमारे टेलीग्राम लिंक पर प्रोवाइड कर दूंगा। और साथ में से आपको बता दूं उनमें से जो मैंने शॉर्ट लिस्टेड की हैं अबाउट 60 हैं जो इस वीडियो में हम कवर अप करेंगे। अगर आप वो 60 भी करके जाएंगे तो वो आपके लिए बेटर है ज़्यादा, क्योंकि आपने हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क करना भी सीखना है। तो चलो आगे टॉपिक स्टार्ट करते हैं। जो हमारी शॉर्ट लिस्टेड 60 Abbreviations हैं उसमें से फर्स्ट आप देख सकते हो स्क्रीन पे एरपेनेट, A R P A N E T की फुल फॉर्म क्या है? Advance research project agency network. ये हमने पहले भी पढ़ा है पिछली वीडियोस में। आपको मैं बता दूं ये जो 60 हैं, अगर आपने मेरी पिछली वीडियोस देखी हैं तो उसी में से इन 60 में से आपको अबव 25 टू 30 ज़रूर आनी चाहिए। आगे पढ़ते हैं A L G O, G O L. ये आपका ए एल जी आप याद रखना, ये आपका एल्गोरिथम के लिए यूज़ होता है। जो भी ए एल जी होगा तो ओ एल आपका हो जाएगा लैंग्वेज। ए एल यू हमने पढ़ा था अपनी शायद से स्टार्टिंग वीडियोस में ही पढ़ा था, it is a main component. A L U is arithmetic logic unit. Next है BIOS, basic input and output system. I O कहीं भी यूज होगा तो उसका मैक्सिमम चांसेस है इनपुट और आउटपुट ही होगा, ठीक है। आगे है सी डी। सी डी की आपकी है कंपैक्ट डिस्क, और इस बार असली में ये अलग है C D R W. C D R W की है कंपैक्ट डिस्क रीराइटेबल, ठीक है। नेक्स्ट है आपकी कैम, कंप्यूटर एडेड मैन्युफैक्चरिंग। फिर आपका आता है सी रोम। सी रोम सी जितना भी होते हैं मैक्सिमम में आपके चांसेस आप देख सकते हो कंप्यूटराइज्ड ही होगा, सी से कंप्यूटराइज्ड आ गया, और रोम रेंज ऑफ मोशन।
आगे हम बात करते हैं C D ROM C D ROM आपका हो जाएगा compact disc C D is C D is equal to compact disc जो आप यूज करते हो, और रोम आपका हो जाएगा रीड ओनली मेमोरी। नेक्स्ट है आपका COBOL. COBOL is a common business oriented language, it is a language software. आप सभी ने uh, किया भी होगा जो इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स होते हैं। आगे हम पढ़ते हैं सीपीयू। सीपीयू सभी को पता है, ये आ भी सकता है पेपर में, ये मत सोचना। बड़ी बार ये हो जाता है कि हम बेसिक करके नहीं जाते, हम हाई लेवल हाई लेवल करते रहते हैं और उधर क्वेश्चन आ जाता है बेसिक का और हम उसे रिवाइज करना भूल जाते हैं। तो सीपीयू का भी याद रखें, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। आगे डॉस बड़ा इंपॉर्टेंट है, डॉस का आ जाता है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। फिर डॉक, आप इधर देख सकते हो, अगर कैपिटल में डीओसी होगा तो आपने उधर लिखना है डाटा ऑप्टिमाइजिंग कंप्यूटर, अगर वो शॉर्ट फॉर्म में होगा that is document. Okay, next पढ़ते हैं DVD. DVD is digital versatile disc and DVI, DVD आपके डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, ये आप सभी को पता होगा। डीवीआई का भी आपने अब याद रखना है, डिजिटल विजुअल इंटरफेस। नेक्स्ट है डीवीडीआर, ठीक है, तो डीवीडी का तो सेम ही रहेगा, डीवी डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, आगे R is equal to record able, जैसे कि हमने ऊपर किया था अभी, आप इधर देख सकते हो रीराइटेबल हमने किया था सी डी आर डब्ल्यू का, तो इसके आर का मतलब है रिकॉर्ड एबल। आगे आ गया DVR, that is digital video recorder. Next है EDVAC, electronic discrete variable automatic computer आएगा, ठीक है। नेक्स्ट है ईमेल, इलेक्ट्रॉनिक मेल, ये आप सभी को पता है, ये आपका मेन टॉपिक भी है आपके सिलेबस का। फिर आता है E F S, E F is S is equal to encrypted, encrypted file system. ENIAC computer, ये आप सभी को पता होना चाहिए, ठीक है, electronic numerical integrator and calculator. फिर आता है file transfer protocol F T P, ये भी आप सभी को पता होगा। फिर फ्लॉप्स, फ्लॉप्स भी हमने पढ़ा था इसके बारे में। Flops is equal to floating point operation per second. GB आप सभी को पता होगा, ये तो किसी को ऐसा कोई इंसान नहीं होगा आप में से जो इसे जानता नहीं होगा, क्योंकि जब भी आप फ़ोन लेने जाते हो पहली चीज़ यही पूछोगे कि कितनी जीबी है, तो G G B is giga byte. G I F, ये आपने सुना होगा जब बड़ी बार, अब जैसे आपने फॉर्म भी फिल करना है उधर आपका आ जाता है कि कौन सी टाइप की आपकी फ़ोटो उधर अपलोड हो सकती है, तो G I F is equal to graphic interchangeable format. G D I is equal to graphical device interface. G P R S, G P R S is general packet radio service.
Next one H D M I high definition multimedia interface H T T P hypertext transfer protocol ये आप सभी को पता होना चाहिए। एच टी टी पी बड़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है और इसके साथ एच टी एम एल भी पूछा जाता है, that is hyper text markup language. तो वैसे तो आजकल एच टी एम एल का इतना यूज़ नहीं है क्योंकि आपकी एडवांस लेवल की लैंग्वेज आ गई है, फिर भी एच टी एम एल की पूछी जाती है तो ये आप करके रखें। नेक्स्ट है H D, H D is hard disk, I P is internet protocol, I P V four internet protocol version four. अब ये एक और मैं बता देता हूँ, I P V six भी होता है एक, तो उसमें इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन सिक्स रहेगा आपका। I B M, I B M भी आप सभी जानते होंगे, international business machine, I C integrated circuit, बड़ा इंपॉर्टेंट है आई सी भी। J P E G joint photographic expert group, जो कि आपको जब आप अपनी फ़ोटो अपलोड करोगे तो वो जे पी ई जी फॉर्मेट की होनी चाहिए जब आप फॉर्म फिलिंग करने पे जाएंगे। K B is equal to kilobyte, K B P S kilobyte per second, ठीक है। लैन तो बड़ा इंपॉर्टेंट है और ये आप सभी को पता भी होगा, लोकल एरिया नेटवर्क, इसके साथ वैन भी आ जाता है, आगे आपको प्रोवाइडेड है वो वाइड एरिया नेटवर्क, ठीक है। LCD, LCD is equal to liquid crystal display, और एलईडी जो बल्ब है लाइट इमिटिंग डायोड, ये आपका साइंस में भी बन सकता है, ठीक है, साइंस का टॉपिक भी है आपका, एलईडी की फुल फॉर्म उसमें भी पूछी जा सकती है, इसमें भी आ सकती है कंप्यूटर में। MB is megabyte, M I C R हमने पढ़ा था, मैग्नेटिक इंक करेक्टर रिकॉग्निशन, जो मशीन यूज करते हैं आजकल आपके जो, अ, पीछे कोड लगे होते हैं, क्या हुआ कोड, उसे स्कैन करने के। आगे M P E G, M P E G क्या देगा, motion picture expert group, O M R optic mark reader, O S is equal to operating system. Next आप देख सकते हो portable network graphic, P N G is equal to portable network graphic. P D F जो आप सभी मांगते रहते हो, पीडीएफ के बारे में भी मैंने एक लेक्चर पूरा स्पे-, उसके बारे में डीप पढ़ा है, उसके बारे में मैंने, अ, आपको MCQ भी प्रोवाइड किए हैं, तो वो आप ज़रूर देखें। तो पीडीएफ की फुल फॉर्म क्या है, पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। और रैम की सभी को पता होनी चाहिए, रैंडम एक्सेस मेमोरी। और रोम की क्या देगी, रीड ओनली मेमोरी। फिर हमने डीबीएमएस के टाइम पे भी पढ़ा था, आरडीबीएमएस, ये आपका क्या होता है, relation database management system.
DBMS की तो फुल फॉर्म सभी को पता होगी। फिर आता है URL URL is uniform resource locator USB universal serial bus UNIVAC universal automatic computer and VDU visual display unit. Maximum मैं कह सकता हूं कि हमने थर्टी के अबव पिछले लेक्चर्स में कंप्लीट कर दी हैं, पिछले जो हमने सतारह लेक्चर पढ़े हैं। फिर बात आती है वायरस की। वायरस के बारे में भी आपको एक लेक्चर प्रोवाइडेड है, vital information resource under siege. VCD is video compact disc, VGA is video graphic array and VPN is virtual private network. तो अब ये आपके सामने है, आपके सामने लास्ट थ्री। मैंने वैन के बारे में अभी पिछली वीडियो में, पिछले ही थोड़ी सी पीछे बताया था, wide area network, W W W is equal to wide world wide web, sorry W LAN wireless local area network. तो यही थी थोड़ी बेसिक जो थी मैंने आप में शॉर्ट लिस्टेड की थी। 600 में से जो मैंने 60, ये अबव 60 अबाउट 62 टू 63 हैं ये, तो जो मैंने शॉर्ट लिस्टेड की थी या आपके जो पिछले पेपर्स में पूछी जाती हैं, बाकी पेपर्स में पूछी जाती हैं, बैंकिंग एग्जाम में पूछी जाती है, उसमें से मैंने थोड़ी सी शॉर्ट लिस्टेड करके आपके सामने ये ला दी हैं। बाकी मैं आपको अबव 600 जो हैं वो मैं उसकी पीडीएफ आपको प्रोवाइड कर दूंगा हमारे telegram channel पर, आप उधर से भी वो कर सकते हैं जो एक्स्ट्रा करना चाहते हैं। तो आज का हमारा इतना सही लेक्चर होगा, ये छोटा सा ही था, छोटा ही टॉपिक था, इसके दो या तीन MCQ ज़्यादा नहीं आने वाले, दो तीन भी मैं ज़्यादा कह रहा हूँ। सिर्फ इसमें आपने Abbreviations के बारे में पढ़ना था कि जो इंपॉर्टेंट Abbreviations है, आप पिछले पेपर उठा लो, उनमें इसी के बारे में पूछा होगा। और बहुत ही जल्द हम कोशिश कर रहे हैं कि आपके सामने Accountancy की फिर से रिवीजन क्लास लेके आए, आपको फिर से ज़ीरो से स्टार्ट कराया जाए। If it is possible, I I am trying my best. मैं ये बता दूं जो मैं चाहता हूं, अगर वैसा हो पाया तो मैं कोशिश करूंगा कि आपको पेपर तक आपके टिप्स पे हो अकाउंटिंग हर एक, जो कि थर्टी मार्क्स की है। और बड़े से स्टूडेंट्स इस टॉपिक को देख के डीमोरलाइज हो गए थे, तो उनके लिए मैं मेन ये चीज़ लेके आ रहा हूँ। तो उसके लिए आपको कोई पेमेंट नहीं करनी, सिर्फ और सिर्फ हमें Subscribe करना है एंड नथिंग एल्स। पॉसिबली हम नेक्स्ट वीक तक स्टार्ट कर देंगे अगर जो मैं चाहता हूँ वैसा हो सका। तो thank you, have a good day.